आज में रिबू करने वाली मैंने मिश्व से ओडर किया था एक सांडुइज मेकर तो इसका रिबू आपको साथ सेयर करेंगे और डेमो भी आपको दिखाऊंगी तो इसको आप बाय करना है नहीं करना है और क्वालिटी केस आए तो रिबू स्टार्ट करने से पहले अगर मेर मत भूल भी मत भूलिए जल्दी से लाइक किजें तो इसका इमेश प्राइस किंगों पर डाल देंगे और लिंक भी डिश्व सुन बॉक्स में दे दूंगी तो यह जो है ना ग्यास टोस्टर है तो आप इसको ग्यास में यूज कर सेकते हो प्याकेजिंग कुछ इस तरह से मुझे रिशीव भूआ है इस तरह से और एक्ष्टा प्याकेजिंग कुछ नहीं है इसमें आपको उपर में लखावा मिल जाया ग्यास टोस्टर तो इसका जो प्राइस है यह आपको 300 के अंडर में रिशीव होगा तो देखते हैं सेही में यह केशा बनाता है सांडवीच यह क्वालिडी केशा है तो यह रहां इक्ष्टा पैकेजिंग कुछ नहीं सिर्फ इस तरह से पैकेजिंग रिशीव होगा है और यह कुछ इस तरह से आपको मिलेगा और इतना बड़ा साइज में आपको मिल रहाएगा तो यह पूरी ब्लाक कलर में है और ज्यादा भी वेट नहीं है बहुत ही हलका है वेट ज्यादा नहीं है इसमें और यह आपको कुछ इस तरह से अधर मैं पहीं है और ज्यादा लाइट śते ज्यादा ब्लाक कलर में आपको मिलेगा और वेडिया है यह को कुसी स्वीर क्लू देया गया भ recycling अपको मिलेगा और यह आपको लौक करने लिए आपको इस तरह से प्रेस करना यह उर इसको इस तरह से लॉक हो जाएगा और आराम से आप दोनों साइड इस तरह से ग्यास के ऊपर उपर निचर करके आपको रख सकते हो यह जो है ना सुर्या किंग इसका जो ब्रांड है सुर्या किंग का है और आपको यह इस तरह से मिलेगा आराम से सांड़ुच बनाता है और आपको बनाके दीखाऊंगे और ज्यादा भी हेवी नहीं लाइट वेट है और इस तरह से हैंडल दिया गया है हाथ गरम ना अप्लास्टिक का दिया गया है और ये लॉक करने के लिए आपको दिया गया है यह लेक्टरी बाला नहीं है इसमें आप आराम से ग्यास पर चुला पर आप इसमें बना सकते हो क्वालिटी तो अच्छा है ज्यादा खराब नहीं चलो बना के देखते हैं सेही में इसमें सांडुईज बनता है कितने टाइम लगाता है तो देखते हैं कितने बना सकते हैं कितने बना सकते हैं कितने बना सकते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 मेरे वीडियो आपको कैसी लेगे और पसंद आई लाइक करना आप दो चानल को सब्सक्राइब नेगे तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और कमेट करें बताएं मेरे वीडियो आपको केसी लेगे मिलेंगे नेश्ट वीडियो पर तब तक लिए वाएं झाल झाल